है, एक फॉर्मूला है 25 50 25, 25 50 25 प्रिंसिपल है। ये बड़ा नया प्रिंसिपल सुन रहे होंगे आप, हैं? बोले ये तो फर्स्ट टाइम ही सुन रहे हैं। तो 25 50 25 प्रिंसिपल है। ये प्रिंसिपल क्या बताता है? ये प्रिंसिपल बोलता है कि जितने भी लोग आपकी टीम में आएंगे या कोई इस दुनिया में जितने भी लोग होते हैं जिनकी टीम बनाएंगे, इनमें से when whenever you cast vision, कोई आप विजन पेश करोगे and challenge people to become part of achieving an endeavour, they response like this. किसी भी बात को अगर आप टीम में रखोगे, किसी बात को, जैसे सपोज एग्जांपल के लिए आप डायमंड लीडर हैं और आपने बोला कि चलिए आपके लिए अभी काम करते इस महीने में एक सक्सेस प्रीव्यू सेमिनार ऑर्गेनाइज कर लेते हैं, तो हमारी टीम में एक टारगेट डेट रहेगी, उस डेट तक जितने लोग भी ब्रॉन्ज लेवल अचीव करेंगे, जितने लोग प्लेटिनम लेवल अचीव करेंगे, जितने सिल्वर लेवल अचीव करेंगे, ग्रेट महागुरु जी का आशीर्वाद लेके हम उनको पिन से रिकॉग्नाइज करेंगे, सम्मानित करेंगे। सपोज आपने एक प्रस्ताव रखा उदाहरण के लिए, तो आपने पूरी टीम के सामने रखा किसी एक शहर में, तो उसमें से क्या रिस्पॉन्स आएगा, क्या जानना चाहोगे? वो 100% लोगों को आपने अपनी टीम को बताया, उसमें से 25% लोग एकदम बजरंग बली के माफिक जय हो महागुरु जी की, मजा आ जाएगा, दमदार हो जाएगा, फाड़ देंगे, लाइन लग जाएगी, क्या कमाल का धांसू आइडिया है गुरुजी, और आपने हमारे दिल की बात सुन ली। क्या सर रिस्पॉन्स आएगा? ये रिस्पॉन्स आएगा। कौन सा? दमदार, मजा आएगा, जल्दी बताओ डेट, जल्दी फाइनल करो, पास दे दो, पास गुरुजी पास दे दो। ये कितने होंगे? 25% लीडरों में से, एक्टिव लोगों में से, जो भी टोटल उसमें 25%। 50% जो लोग होंगे वो डिसाइड ही नहीं कर पाएंगे कि करना सही रहेगा, फिलहाल सही रहेगा या नहीं भी सही रहेगा। फिलहाल जरूरत है क्या? अभी जरूरत है क्या? 50% डिसाइड ही नहीं कर पाएंगे और 25% तो तुरंत इंकार कर देंगे, अरे गुरुजी तो रिजेक्ट कर देंगे। 25% आपको सपोर्ट करेंगे आपके विचार को, और 25% रिजेक्ट कर देंगे, 50% डिसाइड नहीं कर पाएंगे। तो आपके पास 25% एक बहुमत हो गया।
प्लस पचास परसेंट भी आपके बहुमत में रहेगा। ये आपकी काबिलियत के ऊपर डिपेंड करेगा। अब आपको क्या करना है, न तो ये यस में है न नो में है। अब आपकी काबिलियत ये डिपेंड करेगी कि इनको आपने समझाना है, बताना है, फायदा बताना है। ये पचास परसेंट लोग जिधर मूव कर जाते हैं उसी पार्टी को जिता देते हैं। जैसे अगर कोई भी कांग्रेस पार्टी है, बीजेपी है, कोई भी राजनीतिक पार्टी है, एग्जाम्पल के लिए नाम लिए बिना, तो पच्चीस परसेंट लोग तो आंख बंद करके उसके वोट देंगे देंगे बगैर समझाए, और पच्चीस परसेंट ऐसे होंगे जो मरते मर जाएंगे पर नहीं देंगे। <laughs> हेलो, पचास परसेंट कंफ्यूज होंगे, अपने नेता से पूछेंगे, छुट भैया नेता से, गांव से, इससे, इस तरह क्या करना है इस बार, करवट कहां ले रहा हूं ऊंट इस बार, क्या करना है। पचास परसेंट लोग अरे जिधर पलटेंगे उसी का जयकारा हो जाएगा। सही है? हमारी टीम में भी ऐसे रहते हैं, ये जिधर पलटेंगे उसी का जयकारा होगा। अब ये इधर वाले में पलटेंगे नीचे वालों में तो इसका जयकारा होगा, और ऊपर वाले में पलटेंगे तो ये, लेकिन समझाने से समझ जाते हैं पचास परसेंट लोग। तो अभी हमने क्या करना है, इनको समझाते रहना है, इनकी थर्ड पार्टी करते रहना है, समझाते रहना है और सिस्टम पे बना के रखना है। तो क्या होगा, आपके टोटल बहुमत कितना हो गया, पिचहत्तर परसेंट। अब फंक्शन हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? हो जाएगा। और ये पच्चीस परसेंट लोगों को खुश करने के चक्कर में नहीं पड़ना है। ये शुरुआत से चले आ रहे हैं, आदिकाल से। कब से आ रहे हैं? आदिकाल से चले आ रहे हैं और हमेशा हमेशा तक बने ही रहेंगे, त्रेता युग और जितने भी युगों तक बने ही रहेंगे। इसलिए सीधा पचहत्तर परसेंट के साथ आगे बढ़ जाओ। ये क्लियर हो गया आपको? कई लोग बोलते हैं ना, दुखी हो जाते हैं, गुरु जी क्या करूं, वैसे उल्टा वो उसने उल्टा बोल दिया, वो पैदा ही हुआ है उल्टा बोलने के लिए, तो इसके चक्कर में मत पड़ो। इसीलिए ये तीन तरह के लोगों को बताया गया, पच्चीस, पचास और पच्चीस। वो कौन से हैं, इनको ऐसे समझ सकते हैं। पहले पच्चीस परसेंट कहलाते हैं हनुमान मोड, जय हो मां गुरु जी की। ये कौन सा मोड है? जैसे वाइब्रेशन मोड, साइलेंट मोड, वही कौन सा मोड होता है? एक हनुमान मोड। जय श्री राम, जय हनु, जय मां गुरु जी की। पास दे दो, पास जल्दी करने दो। LDP में कर लेंगे इसमें, तुरंत करवा दो मां गुरु जी, मजा आ जाएगा। मैं तो बचपन से ही रेडी था। क्या के लिए? LDP के लिए बचपन से रेडी था। दूसरा कौन सा है? अर्जुन मोड, ये पचास परसेंट है। ये एंड टाइम पे बोलेगा ले जाना है क्या, ले जाने पड़े, सही बताओ <laughs> करना है क्या प्रमोशन? लेकिन इसको समझाओगे तो ये समझ जाएगा। बस अंतर इतना है, अठारह अध्याय सुनाने पड़ेंगे इसको। कितने? अठारह अध्याय और सात सौ श्लोक। ये एंड टाइम पे पूछेगा गुरुजी ले जाना है क्या? ये पूरी सेना खड़ी है, ये सेना खड़ी है, इसको बीच में ले जाके कन्हैया जी को, श्री कृष्ण जी को सात सौ श्लोक सुनाने पड़ेंगे, अठारह अध्याय, उसके बाद मान जाएगा, फिर काम करेगा।
डाउनलाइन के सामने तो कर नहीं सकते, तो इनको समझाना पड़ेगा। लेकिन अर्जुन है, तैयार हो जाएंगे, है ना, काम के हैं ये। और तीसरे वालों की तरफ ध्यान देने की जरूरत नहीं है, चुपचाप आगे बढ़ जाओ, सही है। हेलो, ये बिजनेस में इस तरह से आपका बिजनेस खड़ा होता है। The greatest leader in the world could be leading them 25% accept that. जो बड़े-बड़े ग्रेट लीडर्स होते हैं वो 25% को छोड़ के आगे बढ़ जाते हैं। Don't waste your efforts trying to make this bottom 25% happy. अपने 25% प्रयास इनको खुश करने में मत बिताओ, चुपचाप आगे बढ़ जाओ। They are not going to get happy. वो खुश होंगे भी नहीं, खुश करने के चक्कर बढ़ जाए, हाँ, आए औकात पे। और don't give the bottom 25% platform of credit. इन 25% लोगों को कोई प्लेटफॉर्म भी नहीं देना है और इनको क्रेडिट भी नहीं देना है। Try to keep the bottom 25% away from 50%। और इन 25% लोगों को, निगेटिव वालों को, उन 50% लोगों से दूर रखना है, ताकि वो अर्जुन मोड है, 700 श्लोक सुनाने पे समझ तो जाए कम से कम। इसके अलावा give the credit platform to top 25%, they will help you your team to the top. So ये ऐसे लोग होते हैं, ध्यान रखना, ये छोटे छोटे चैलेंज है हमारे बिजनेस के, और कुछ नहीं है। एक व्यक्ति, एक महिला, एक बूढ़ी महिला महात्मा बुद्ध जी के पास पहुंचती है और बोलती है, भगवान आप तो स्वयं साक्षात भगवान हैं। उसका एक बच्चा था और बच्चा एक सांप ने काटने की वजह से उसकी तत्काल मृत्यु हो गई। बहुत बहुत उदास थी, बहुत दुखी थी। अपने बच्चे को गोद में लिटाए हुए भगवान बुद्ध के पास पहुंचती है, बोलती, भगवान मेरा, मेरे पास तो कुछ है ही नहीं, एक ये बच्चा था और आपसे विनती है इसको आप जीवित कर दो कैसे भी करके। क्या बोला? इस बच्चे को जीवित कर दो आप, मैं, मेरी आपसे एक अरदास है, विनती है, मेरे पास कुछ नहीं है, इस बच्चे को जीवित कर दो आप। कोई गलती ना इस बच्चे की कोई गलती ना मेरी कोई गलती, मैं कुछ और नहीं मांगती, मैंने कभी कुछ और मांगा नहीं। भगवान बुद्ध कहते हैं धैर्य रखो, धीरज रखो, और आप जो बोल रही हो ऐसा हो जाएगा, आपका बच्चा जीवित हो जाएगा। लेकिन आपको एक काम करना है, आपको गांव में जाना है और गांव में से एक मुट्ठी चावल लेके आने हैं, ऐसे परिवार से, ऐसे घर से लाने हैं जिस घर में आज तक कोई डेथ ना हुई हो, कोई भी उस व्यक्ति कोई इस घर में ना मरा हो, ऐसे परिवार से एक मुट्ठी चावल लाना है। वो महिला जाती है, बूढ़ी महिला, एक परिवार में दरवाजा खटखटाती है और बोलती है कि साहब एक मुट्ठी चावल चाहिए, मिलेगा? बोला हाँ मिलेगा। तो क्या आपके घर में किसी की कोई डेथ तो नहीं हुई? बोला हाँ हुई तो है।
बोला नहीं प्लीज, फिर मैं आपसे नहीं ले सकती। महात्मा जी ने बोला है कि जिसके यहाँ ना हुई हो वहीं से लाना है। दूसरे दरवाजे पे जाती है, चावल तो मिलते हैं लेकिन पूछती है क्या आपके घर में किसी की डेथ तो नहीं हुई? बोला हाँ हुई है। फिर तीसरे घर में, फिर दस घर में, फिर बीस घर में, फिर पचास घर में, पूरा गांव छान मारा। और वापस आती है महिला और ऐसी ऐसी कहानी बताती है भगवान बुद्ध को। तो बोलती है कि कोई भी घर नहीं था ऐसा जहां पर ऐसा ना हुआ हो, दुखद घटना ना घटी हो। तो मैं तो चावल ला ही नहीं पाई महाराज। तो बुद्ध भगवान ने बोला कि ऐसा कोई परिवार नहीं था जहां पर यह दुखद घटना ना हुई हो, और उसके बावजूद भी कोई व्यक्ति ऐसा नहीं है कि अपने प्रियजन के जाने पर वो जीवित ना हो और अपने जीवन को जी ना रहा हो। सबके साथ ये दुखद घटना घटी है। तो फिर आपने ऐसे कैसे सोच लिया कि अगर आपके साथ हो गई तो आप जीवित नहीं रह पाओगे? हर एक ने अपने प्रियजन को खोया है या कोई ना कोई चैलेंज को सहा है। तो महिला समझ गई, बोला मैं समझ गई, उसको जवाब अपने प्रश्न का मिल गया। अब बात आती है बिजनेस के अंदर, क्या कोई किसी टाइप से चैलेंज आएगा? तो चैलेंज किसी के लिए वो होता बहुत बड़ा चैलेंज है, लेकिन असल में वो कुछ नहीं होता, छोटा सा होता है, नाम मात्र का। और नाम मात्र का चैलेंज यही है कि अपने लोगों के साथ एक बढ़िया अच्छी इंटेंशन के साथ, अच्छी नीति के साथ आप लोगों के साथ आगे बढ़िए और एक बड़ा व्यापार खड़ी करने की नियति से काम करिए। छोटे मोटे कभी चैलेंज आएंगे, कभी एक लेग चलेगी तो कभी नहीं चलेगी, कभी एक लेग में लोग काम करना बंद कर देंगे तो कभी चालू हो जाएंगे, तो कभी आपके पास क्लाइमेटिक चैलेंज आएगा, कभी मतलब सर्दी, सर्दी में सर्दी पड़ेगी लेकिन सर्दी का चैलेंज आ जाएगा। गुरुजी अभी तो बहुत ठंड पड़ रही है, अभी कैसे जाऊं दूसरे शहर में बच्चों को छोड़ के, तो ये चैलेंज है। लेकिन सर्दी को तो बंद नहीं कर सकते, रोक तो सकते नहीं है। हाँ, लेकिन सर्दी में क्या कर सकते हैं? गर्म कपड़े पहन सकते हैं, गर्म कुछ खा पी सकते हैं। अदर कंपनी का भी चैलेंज आ जाता है कभी कभी, किसी को आ जाता होगा, है कोई प्लान दिखाने वाला, कोई कुछ करने वाला, तो अदर कंपनी का चैलेंज आया, कुछ आया, तो वो क्या है, वो भी प्रोसेस ही और कुछ नहीं है, आप आगे बढ़ते चले जाओ। और क्या जिन लोगों ने काम किया क्या उनको नहीं आया होगा? बिल्कुल आया होगा। नेचुरल का चैलेंज, प्रकृति का चैलेंज आ गया, कभी किसी को बुखार आ गया, तो सावधानियां बरती जा सकती हैं और आगे बढ़ाया जा सकता है। लैंग्वेज प्रॉब्लम आती है, जैसे बोले अभी बंगाल से हमारे टाइगर बोल रहे थे, उनको हिंदी ठीक से बोलना नहीं आता, जानते नहीं है। साउथ से हमारे भाई आते हैं, कहीं और से भी हमारे भाई हैं, लेकिन फिर भी वो काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? आप में से बहुत सारे लोग इधर उधर जाके काम कर रहे होंगे, तो ये सब चैलेंज ही हैं। रीजन प्रॉब्लम, कईयों को प्रादेशिक प्रॉब्लम होती है, कोई राजस्थान से जो जम करके महाराष्ट्र में जाते हैं तो उन, उनके लिए कुछ सब कुछ नया होता है, बंगाल में जाते हैं तो नया होता है। ये सब छोटे-छोटे चैलेंज जो हैं वो हमारे लिए क्या है, एक शार्क का काम करते हैं। किसका काम करते हैं? शार्क का। तो शार्क की कहानी आपने सुनी होगी, हाँ?
सुनी तो होगी। अच्छा, सत्येंद्र सर ने कल बोला था कि सुनी भी हो तो इनकार कर देना। <laughs> ठीक है, ट्रेनिंग फॉलो हो रही है, बहुत बढ़िया। तो ऐसा बोलते हैं कि बिना बारिश के, बिना बारिश और धूप और हवा के थपेड़ों को सहे बिना कोई भी पौधा वृक्ष नहीं बनता, ऐसे हम बोल सकते हैं, है ना। बिना तेज धूप, बिना तेज बारिश और बिना लपेटों के या तेज हवाओं के जो झपेड़े पड़ते हैं उसके बिना कोई भी जो पौधा होता है दमदार वृक्ष तैयार नहीं होता। तो ये जो छोटे-छोटे चैलेंज होते हैं ये बिजनेस में आपको मजबूत बनाते हैं। और इसको देखो बहुत आसान शब्दों में, बहुत सरल शब्दों में कैसे समझ सकते हैं, इस वीडियो से समझ सकते हैं।
टिकता है।
क्या होगा सभी को? हाँ, तो बताया कि दूध जो मिलता है तो दूध का जो समय आयु होती है बहुत कम होती है। सुबह का दूध अगर उसको तपाया ना जाए, से जैसा है वैसे रख दिया जाए तो खराब हो जाएगा बहुत जल्दी, है ना। लेकिन उसको जमा दिया जाए तो दही बन जाता है और जो कि दो दिन तीन दिन चल जाता है, तो उसकी एज बढ़ जाती है, समय सीमा बढ़ जाती है। उसी दही को मथा जाए तो क्या बनता है? माखन। तो माखन का समय और बढ़ जाता है, एक सप्ताह तक चल जाता है, है ना। और मूल्य भी बढ़ता जाता है। दूध का मूल्य और दही के मूल्य में अंतर बढ़ गया, समय सीमा भी बढ़ गई। फिर दही से माखन की समय सीमा भी बढ़ गई और मूल्य भी बढ़ गया। लेकिन उसी माखन को तपा दिया जाए तो घी बनता है, घी जो कभी खराब नहीं होता, जीवन वर्षों खराब नहीं होता, और मूल्य भी बढ़ जाता है। तो ये तपने की बात कर रहे थे। तो ये तपना मतलब चैलेंज, तपना मतलब चैलेंज, और चैलेंज मतलब, चैलेंज मतलब हाँ, चैलेंज मतलब, मतलब कि घड़ियाल लगाना पीछे है। और एक, एक, एक वर्ड है, एक माँ, माँ चिड़िया है, माँ वर्ड है, एक मदर वर्ड है, अपने तीन बच्चों को उड़ना सिखाती है। एक माँ पक्षी है जो अपने तीन बच्चों को उड़ना सिखाती है। हेलो, उड़ना सिखा रही है। तो उड़ना सिखाने के लिए वो लाती है, खाना लाती है, उनको अभी तक खिला रही थी। अब उस माँ को लगा कि मैं जो खाना ला के देती थी इनको, उसका वक्त पूरा हो गया, अब वक्त आ गया है कि ये भी स्वतंत्र लीडर बन जाएं अपने आप में, उड़ें। उड़ना सीखना ही होगा। क्यों? क्योंकि अपनी जिंदगी इनको जीनी है, तो उड़ना सिखाती है। तो वो बोल ना माँ, मैं नहीं जाऊंगा, मैं नहीं जाऊंगा। वो तो वो उसको सिखाती है कि यहां से एक बड़ी टीले से पहाड़ी से, तुम्हें जंप लगानी है। जंप लगाने के बाद एकदम से तुम नीचे गिरोगे, लेकिन पंख चलाते रहना, पंख चलाते रहना। पंख चलाओगे तो भी स्टेबिलिटी नहीं आओगे, फिर भी नीचे गिरोगे, फिर भी भरोसा रखना, पंख हिलाते रहना, पंख हिलाते, पंख हिलाना बंद मत करना। तुम नीचे गिरोगे तो भी पंख हिलाना बंद नहीं करना। ये कौन सिखा रही है? मां जोड़ना जानती है। तो इसको जो मैं बता रहा हूं, इस घटना को वीडियो में देखना चाहोगे? चलो देखते हैं। मुझे LDP में नहीं जाना प्रभु, <laughs> मुझे रहम करो, मुझे बख्श दो। ठीक है, मां कह रही नहीं उड़ना पड़ेगा तुम्हें, तैयार होना पड़ेगा, चल। छुट्टी नहीं है सर, मां गुरु जी छुट्टी नहीं मिल रही है, हट, मैं देख लूंगा सब जो होगा देखा जाएगा। बोले तुम्हें क्या देखना, भुगतना तो मुझे ही पड़ेगा। लेकिन ये मान नहीं रही। और ऊपर से दो की हालत और देख ली है, पहला काम तमाम, दूसरा तो लैंड ही नहीं कर पाया, ऊपर से ऊपर काम तमाम हो गया, तीसरा अपनी हाल देख रहा है लेकिन नहीं मान रही। नहीं, वो फूड था उसका, है ना। ये, ये तो आए, इसके शामत आ गई इसकी तो। मेरा भी फाइट और तुम्हारा भी फाइट, क्या मोह याद करोगी? हाँ? और बेटा दो डीडी कम रह गए मेरे, तेरा तो हो गया। लेकिन जो कोर तैयार हो चुका, जो लीडर बन गया, जो एक बार लेगा टेक ऑफ, दूसरी बार भी उड़ेगा। तैयार हो गया कि नहीं हो गया? बधाई हो, कंग्रेचुलेशन। जिसमें जो चैलेंज है उसी में अवसर छिपा है। घड़ियाल है, ये चैलेंज है, लेकिन घड़ियाल है तो ही टेक ऑफ भी हो रहा है, नहीं तो ऐसी मुर्गी की तरह कुकड़ कुं कुकड़ कुं करता रहता। हेलो, ये उड़ना था अगर घड़ियाल नहीं होता तो। ऊपर से एक नहीं दो दो, आह, एक तो उड़ा ही नहीं पा रहा, जैसे दो हुए सीधा टेक ऑफ। मां नहीं कुछ ट्रेनिंग दे पा रही, जो ट्रेनिंग मां नहीं दे पा रही वो ट्रेनिंग घड़ियाल ने दे दी। वाह क्या जबरदस्त ट्रेनिंग दी, उड़ा दिया कि नहीं उड़ा दिया? और देखो घड़ियाल इसको अपने बिजनेस में रिलेट करते हैं। बिजनेस में कैसे रिलेट करते हैं? सत्येंद्र प्रसाद जी पचास हजार रुपए कमाते थे सन 2003 में, 4 में, 5 में, जब भी इन्होंने ज्वाइन किया, और बाद में आए इस बिजनेस में को करने के दरमियान में इन्होंने बिजनेस छोड़ दिया, मतलब अपना धंधा बंद कर दिया, शटर बंद। पचास हजार रुपये महीने आते तो आना बंद हो गए। घड़ियाल लग गया कि नहीं लग गया? है, बच्चों की फीस जानी है, मैडम बोल रही है क्या हुआ चेक का, चेक चेक आ नहीं रहा, ऊपर से इधर से पचास हजार भी बंद, तो टेक ऑफ होगा कि नहीं होगा? हैं?